कैंपेन के साथ कुछ और भी वीडियोस भी वायरल हो रही हैं। हरियाणा के गांव से वीडियो आई कि वहाँ राशन डिपो पे कंपलसरी कर दिया गया है कि वहाँ से आपको तिरंगा खरीदना ही खरीदना है।
देखो, ये वीडियो हालांकि मैंने देखी नहीं है, बट the point is कि ये कोई मैंडेटरी नहीं है, ये आह्वान है, ये कोई फोर्स से नहीं किया गया।
जी। जी।
प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इसको फोर्स नहीं किया है। अब कई लोग, you know, जब आप 130 करोड़ का देश है, आईक्यू लेवल का, एंथुजियाज्म लेवल का एक एक चार्ट होता है, एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व होता है, राइट।
जी। जी।
कई लोग उसकी लेफ्ट साइड में होते हैं, कई लोग राइट साइड की होते हैं अकलमंदी की, राइट।
जी।
अब मैं कहना नहीं चाहता कि वो अकलमंदी की किस साइड में है, बट the point is कई लोग you know इस तरह से जो कैंपेन है उसका जो एक्चुअल मकसद है वही ख़त्म कर देते हैं, और फिर ऐसे लोग ही मौका देते हैं उन लोगों को जो आज तिरंगा फैलाने को भी गवर्नमेंट की डिक्टेटरशिप कहने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। जी।
जब आप इस तरह की चीज़ करोगे, और वो एक, एक इंडिविजुअल ने किया है, राइट, उसका गवर्नमेंट से कोई लेना देना नहीं है, और गवर्नमेंट को उस पर एक्शन भी करना चाहिए, क्योंकि इससे तिरंगे का अपमान है।
जी। बिल्कुल। जी। जी।
तिरंगा आपके मन से आवाज़ आनी चाहिए।
जी।
तो इससे क्या होता है, जो ओपोजिशन है या जो भी फोर्सेस हमारे देश को स्टेबलाइज करना चाहती हैं, वो जो मैसेज बार बार दे रही हैं कि समहाउ हमारे यहाँ पे फ्रीडम ख़त्म होती जा रही है या हमारे हमारे यहाँ पे चॉइस ख़त्म होती जा रही है, ये उस उस लोगों को ये मटेरियल देते हैं।
जी। जी। जी।
मैं देखो अमन, मैं जनता को इसकी कड़ी निंदा करनी चाहिए, पर मैं एक बात और कहना चाहूँगा, 140 करोड़ लोगों में आपको एक ना एक बेवकूफ़ आदमी तो मिल ही जाएगा जो किसी भी चीज़ का एक्सट्रीम करता नजर आ जाएगा।
जी। बिल्कुल। जी।
पर आप अपनी गवर्नमेंट का मैसेज सुनिए, ये एक दिल से एक जेस्चर है।
जी।
आज मेरे को बड़ी खुशी है कि लोग एक दूसरे को तिरंगा गिफ्ट कर रहे हैं, लोग अपने ऑफिस में तिरंगा गिफ्ट कर रहे हैं।
जी।
अब रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि 15 अगस्त के बाद ये नीचे गिरे फिर नजर आए, और देखो फिर भी कुछ वीडियोस नजर आएंगी, राइट, और लोग बोलेंगे ऑफ कोर्स ये तिरंगे का अपमान है, पर तिरंगा बहुत महान है हमारे लिए, हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी। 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 जी।
तो मेरे को लगता है कि जब आप 15 अगस्त के बाद इसको फहरा लें, उसके बाद इसको संभाल के रखें ताकि हर साल आप इसको यूज़ करें, हर साल इसको खरीदने की ज़रूरत नहीं है।